चकली बनाने के तो हम लोग बहुत से तरीके जानते हैं लेकिन कुछ तरीके बिलकुल लाजवाब होते हैं और इस तरीके से जब आप चकली बनाएंगे आपको 100% कह सकती हो मैं कि बहुत पसंद आने माला है यहां पर मैंने दो आलू लिया है एवरेज साइस की आलू है और उन्हें अच्छी तरीके से धुलके साफ करके उसको बॉयल कर लिया है बॉइल करने के बाद वो जब ठंडा हो गया है मैंने उसे ग्रेट कर लिया है और ग्रेट करने के बाद उन्हें में एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ और उसमें हम थोड़ा सा नमक डालेगे इस आलों को हमें थोड़ा सा स्पाइसी बनाना है साथ ही हम डालेखे उसमें तोड़ा सा करम मसाला और दोस्तो साथ ही ऐड़ किया उसमें आधे जममच कश्मीरी मिर्च इन सारी चीजों कोंबिनेशन जब इसमें आता है ना बहुत अच्छा लगता है और सबसे मज़ेदार जो इसमें चीज एड़ करनी है वो हमें है आमचूर पाउडर याने की मैंगो पाउडर तो दोस्तों यहां पे बैने एक चमच मैंगो पाउडर भी एड़ कर दिया है और चटपटा सा टेस्ट देने के लिए मैं इसमें आड करनी हूँ चमच काला नमक और साथी एड़ करेंगे एक छूटा चमच काली मिर्च पाउडर यह सारी चीजों कांबिनेशन इसमें बहुत टेस्टी लगता है और सबसे इंपोर्टेंट इंग्रेडियंट एक चमच तेल मस्टरड ओएल इसमें अधि करेंगे बहुत अच्छा टेस्ट आता है मस्टरड ओऔल जो है इसमें सॉपनेश पी province करता है और इसक घिन और सबाएं मिक्स करनेते हिं इल्कुल होमो जीनिए मिक्स करनि मिक्स करने में कमी हो गई तो हमारी रेसिपी उत्ती परफेक्ट नहीं बनेगी तो इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है पूरा आलू ना चारो तरफ से स्पैसी हो जाएगा और यहां पर मैंने एक कप मक्के का आठा लिया है आपको इसली मार्केट में मिल जाएगा क किसी भी जो शॉप होती है उसमें से दो दो चमज करके हम घचास हूप द्सक्राइगे उसको मिक्स करते जाएगे पूरा एकसाथ हमें नहीं डालना है थोड़ा-थोड़ा करके घाल क्या हुत्जाने कि हमें बिलकुल विलकुल अच्छी तरेक highly adche the blue zwei पे हे एइस में तो र मिक्स चाहिए मिलते चै近ude जाएंगे गऑप जाएंगे में लिए काई चाहिए आइसे करें रहे हुआ मुलाले करने अधी नियुक्ता है कि चर्णा में शिर्ट रिढ है साथ ताथ यह जर पाने आःड़ जाहिए और आज पाने हैं त्यज्या थो बनाएंगे तो पॉर्फेक्ट रेसीपी बनेगी और यह देखिए मैं इस वक्त आधा कप में से आधा कप डाल चुकी हूं और यह देखिए अभी गिला है तो अभी इसमें 2 चम्म और ढालेंगे और फिर उसे मिक्स करेंगे तो फाइनली हमारा एक अच्छा सॉफ्ट सा डो बिल्कुल रेडी हो गया है उसके बात मैंने यहां पर लिया है चकली बनाने वाली मशीन और चकली बनाने वाली मशीन को अंदर से ग्रीज करना बिल्कुल भी न भूले क्योंकि अंदर से ग्रीज रहेगी तो आपका जो भी मटीरियल है बेसन मैदा जो भी आप यूज करते हैं यहां पर हम मक्य काटा यूज कर रहे हैं वो सारी चीज़ें इसके अंदर चिपकेंगी नहीं बिल्कुल पर्फेक्ट बनता है तो इस तरही के से मशीन को ग्रीज करने के बाद उसके अंदर हम एक पार्ट को इसके अंदर डाल देंगे इस तरही के एक प्लेट लेंगे और प्लेट ही में हम चकली बनाएंगे तो इस तरही की से घुमा घुमा के चकली बनाएं और यह देखिए बिल्कुल पर्फेक्ट और इसको एक नाइफ की हेल्प से काटके और जो एंड है वो आपको अंदर के साइड मोडना है बाहर के साइड बिल्कुल भी नहीं छोड़ना आप कोई भी दूद का पकेट या तो आप रिफाइन ने पेड लि Just ही सकते हैं उसके बढा सकते हैं और संदध हो बना सकते हैं जो यहां पर मैंने चपटभा मैंने कडही में मैंने डाल दिया है कुकिंग ओईल हमारा मीडियम हो चुका है और मीडियम होट से बलकी थोड़ा जाद ही रखना है उसके बाद एक एक चकली करके मैं इसमें डाल दे नहीं हूँ यह देखे पूरी कज़ा ही बबलस भर जाती है चकली को एक दूसरे से चिपका के नहीं टाले थोड़ा से इसमें गैब देखे ही बनाएं तो इस तरीक से जिए देखी bubbles पहले से कम हो गाये हैं डालना जामें तो मैं फ्ले को रखना है फुल उसके बाद फ्लेम को हमें कर देना है कम तो दोस्तो ये bubbles जो है, वो जिब आप डालेंगे तो काफी bubbles आ जाएंगे और ग्राजूली ये bubbles सेटल हो जाएंगे तो bubbles पहले से कम हो गए हैं और जब bubbles कम हो जाएंगे तो उसमें हम लगाएंगे spatula के help से हलका सा उसे हिलाड उला देंगे और ये खुद बाखुद भी उपर आ जाएंगे बिल्कुल perfect बनी है अगर recipe perfect बनेगी तो ये खुद बाखुद ही उपर आ जाएंगे बिल्कुल light weight होती है अंदर से बिल्कुल hollow होती है खोखली होती है अंदर से और बाहर से बहुत ही ज़्यादा crisp बनती है दोस्तों आप मेरे कहने से एक बार आप इस recipe को जरूर ट्राइ करेंगे तो आप इसके fan हो जाएंगे बहुत अच्छा लगता है और टेस्ट बिल्कुल market जैसा आता है बहुत ही unique recipe और बहुत ही मज़ेदा लाजवाब recipe है तो दोन तरह की दरब से flip कर आते हुए मैं इसको सेक ले रही हूँ अच्छे से इसको fry कर लेना है हमें और यह देखें यह पहले सलगे से ब्राउन होने शुरू हो गए है और इसको टोटल मैंने 6-7 मिनट सेका है और हमारी चकली हलकी से golden हो गई है उपर से पूरी तरीके से कुरकुरी हो गई है अब मैं इसे निकाल ले रहे हुए एक टिश्यू पेपर पर दोस्तों इस तरीके से चकली जबाब बनाएंगे आपको बहुत पसंद आनी वाली है बिलकुल crisp बनती है बहुत लाजवाब बन मेरे चैनल हो अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर ले साथ ही फ्रेंड फैमली के साथ से इसे शेयर करें और अगर रेसेपी पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दें इट गिवस्मी अ लॉत अफ मोटिवेशन और थैंक्यू वर वाचि झाल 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 झाल